Hello everyone, Shruti's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कोई रेसिपी नहीं लाई हूँ, लेकिन एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आप तक लाने का प्रयास कर रही हूँ। आज हम बात करेंगे millets के बारे में, जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। मैक्सिमम लोग आजकल हर खाने की चीज़ में millets चाह रहे हैं। ब्रेकफास्ट हो, लंच हो, डिनर, स्नैक्स, यहाँ तक कि डेजर्ट्स में भी millets पसंद कर रहे हैं। लेकिन कुछ लोग हैं जो ये नहीं जानते हैं कि millets होता क्या है। मैं भी millets का रेगुलर यूज़ करती हूँ घर में और इसके द्वारा निर्मित केक्स, कुकीज़, मफ़िन्स सेल भी करती हूँ। तो काफ़ी लोगों ने मुझसे ये प्रश्न पूछा है कि इतना millets millets सुन रहे हैं, लेकिन ये millets होता क्या है। तो आज मैं इसलिए यह video बना रही हूँ ताकि सभी millets के बारे में जान पाएँ। Millets एक प्रकार का अनाज ही है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। जैसे कि अनाज को तीन कैटेगरीज में बांटा गया है। पहला निगेटिव grains, दूसरा न्यूट्रल grains और तीसरा पॉजिटिव grains. निगेटिव grains में गेहूं, चावल आते हैं। न्यूट्रल grains में बाजरा, ज्वार, रागी और प्रोसो आते हैं, जिन्हें मोटा अनाज भी कहा जाता है। और पॉजिटिव grains जैसे Kangni, सामा, कोदो ये आते हैं। तो पॉजिटिव grains और न्यूट्रल grains को millets कहा जाता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, ये कहा जाता है नेगेटिव grains नाम से ऐसा लगता है कि ये नेगेटिव है, बट ये डिपेंड करता है एरिया वाइज। जिस एरिया में ये ज़्यादा पाया जाता है गेहूं चावल, ऐसा नहीं है कि वहाँ हमें गेहूं चावल नहीं खाना है और millets ही खाना है। तो हमें अपनी डाइट में ये तीनों ही तरह के अनाज खाना चाहिए। Millets को पहले गरीबों वाला अनाज कहा जाता था, ऐसा मैंने सुना है, क्योंकि हो सकता है ये बहुत ही आसानी से कहीं भी उगाया जा सकता है, कम पानी में भी ये अच्छा ग्रो हो जाता है। लेकिन आजकल ये हर जगह चलन में आ गया है। यहाँ तक कि हमने देखा यूनाइटेड नेशंस ने ईयर 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ millets भी घोषित किया था। इसके पीछे उद्देश्य यही है कि लोग देसी अनाजों का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें और स्वस्थ रहें। तो millets के फ़ायदे भी बहुत सारे हैं। यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें प्रोटीन और फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। मिनरल्स जैसे कि आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है। इस कारण यह हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। ब्लड शुगर कंट्रोल करना, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करना, हार्ट इश्यूज़, डाइजेशन इश्यूज़, हर तरह की बीमारी में फ़ायदेमंद होता है। अब बात आती है हम यह millets कैसे खाएं।
तो हम इसके बहुत सारी डिशेस बना सकते हैं, जिसकी रेसिपीज़ आप देखना चाहते हैं तो video में कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए ज़रूर अपलोड करूँगी। मिलेट्स को हम कई तरह से खा सकते हैं। इससे हम खिचड़ी, दलिया, उपमा, रोटी, पूरी, पराठे, dosa, idli, khaman, cakes, cupcakes, muffins, biscuit, cookies और भी कई सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं। तो यह था मिलेट्स के बारे में एक छोटा सा video. अगर आपको पसंद आया हो तो please do like, share and subscribe. मिलते हैं और वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय।